Hello everyone, welcome back to literaturepeople. और आज का टॉपिक है theoldschool by christinastead. Christina Stead का बर्थ हुआ था 17 जुलाई 1902 को रॉकडेल ऑस्ट्रेलिया में और इनकी डेथ हुई थी 31 मार्च 1983 सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। ये ऑस्ट्रेलियन नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थी। ओके, तो theoldschool, old school ये शॉर्ट स्टोरी है, ये first person point of view में है, नैरेटर के पॉइंट ऑफ व्यू से है। लाइधाम हिल के नीचे एक स्कूल है, उसके बारे में बताया है। पहले तो स्कूल का डिस्क्रिप्शन देते हैं और इस, इस स्कूल में टीचर कैसे हैं, स्टूडेंट्स कैसे हैं और जो स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं उनकी लाइफ का भी कैसे यहाँ के स्टूडेंट्स के, यहाँ के बच्चों पे इफेक्ट पड़ता है स्कूल के, ये सब चीज़ें इस शॉर्ट स्टोरी में बताई हैं। जो बच्चे हैं, जो बाहर है स्कूल में बच्चे जो अभी तक स्कूल में पढ़ते नहीं हैं, उनके बीच में क्या रूमर फैला हुआ है, वो लोग क्या समझते हैं स्कूल में क्या होता है, वहाँ पे मारते हैं, पीटते हैं, कैदी बना के रखते हैं। स्कूल शुरू होने को बिगिनिंग बताया है और स्कूल एंड होता है फोर ओ क्लॉक को। और इस स्कूल में शरारत करने वाले बच्चों को पनिश भी किया जाता है। नैरेटर ने बच्चों को डिस्क्राइब करने के लिए इन्फॉर्मर्स, स्पाइज और ट्रस्टीज जैसे वर्ड का भी यूज़ किया है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट तरीके के बच्चों को बताया है, शरारती बच्चों को भी बताया है, गरीब बच्चों को भी बताया है। और ब्लूचर बूट्स ये सिंबल हैं किसके, जो बच्चे वर्किंग क्लास फैमिली के हैं, जो बच्चे थोड़े गरीब हैं, जिनके पेरेंट्स के साथ उनको काम करना पड़ता है, वो बच्चे ऐसे बूट्स पहन के स्कूल में आते हैं। तो ये पता चलता है कि ये बच्चे जो है ये वर्किंग क्लास के बच्चे हैं। ये जो शॉर्ट स्टोरी है कोई बहुत ज़्यादा कहानी की तरह मैं नहीं सुना सकती, तो मैं प्रॉपर टर्म्स में बताती हूँ कि इस स्टोरी में क्या-क्या इम्पोर्टेंट हाईलाइट्स हैं। नैरेटर ने एक कैरेक्टर के बारे में बताया है जिसका नाम है टॉम बिगर। उसका डिस्क्रिप्शन दिया है, a fleshy chestnut and rose boy often good at drawing. एक इंसिडेंट ऐसा होता है कि इनके जो टीचर होते हैं मिस्टर रॉबर्ट्स, वो एक बार ड्राइंग करने के लिए देते हैं और जो ये बच्चा है टॉम बिगर, ये बहुत अच्छी ड्राइंग बनाता है और उसके टीचर ये कहते भी हैं कि ये जो है आर्टिस्ट हो सकता है, आर्टिस्ट बन सकता है, पर जो टॉम है वो अपने फादर के साथ काम करने को ही ज़्यादा पसंद करता है, उसे पैसे में इंटरेस्ट है, उसे पैसे कमाने में इंटरेस्ट है, क्योंकि उन लोगों के पास पैसे नहीं है, तो पैसे की इंपॉर्टेंस उनके लिए ड्राइंग से ज़्यादा है। और इस स्कूल में जो पनिशमेंट है ना वो बिल्कुल भी डिले नहीं होती है, मतलब अगर बच्चे ने शरारत की है तो उसे वो लोग पनिशमेंट देंगे ही देंगे, पर ये ज़रूरी नहीं है कि जो बच्चे ने शरारत की है उसी को पनिशमेंट मिल रही है। पनिश करने से पहले प्रॉपर लाइक एविडेंस नहीं ढूंढते, इनको लगता है कि अगर इस बच्चे ने किया है तो उसको सज़ा दे देते हैं। मिस ट्रायल्स इस शॉर्ट स्टोरी में वर्ड यूज़ किया है इस चीज़ को लेके। एक बार क्या होता है, इनके हेडमास्टर बच्चों को इकट्ठा करते हैं और कोई शरारत की है किसी बच्चे ने, तो वही ढूंढ रहे हैं कि उस किस बच्चे ने की है। सब शांत हैं। उसमें से एक बच्चा बोलता है, ड्राइडन स्मिथ नाम है उसका, वो बताता है कि ये जो शरारत की है वो स्नोई थ्रोन ने की है। इनके स्कूल का जो स्नोई थ्रोन है वो बच्चा बन गया था, बैड बॉय बच्चा हो गया था वो, जो दस साल का अनाथ बच्चा था। हेडमास्टर भी उसको हेट करते थे। जब ये सब चीज़ें होती थी तो बाकी बच्चे इकट्ठा हो जाते थे डिबेट करने के लिए कि क्या सही है और क्या गलत है। पर जो नैरेटर है वो बोलती हैं कि इसमें मेरा कोई ओपिनियन नहीं होता था। नैरेटर अपनी फर्स्ट टीचर के बारे में भी बताती हैं कि वो कॉन्फिडेंट, प्रिटी, नीट वुमेन थी। वो मैरिड थी और उनके दो बच्चे थे। उनकी बड़ी बड़ी नीली आंखें और क्रिंकल्ड बाल थे। क्रिंकल्ड मीन्स घुंघराले टाइप के। और बच्चे इनको, इस टीचर को वेरी स्ट्रिक्ट बोलते थे। और स्टूडेंट में इन सब चीज़ों को भी लेके डिबेट होती थी कि कौन सी टीचर बेटर है, स्ट्रिक्ट टीचर या जो इजी टीचर है जो बच्चों को नहीं मारती जल्दी वो अच्छी है। इस चीज़ पे भी डिबेट होती थी स्कूल में। इसमें एक और कैरेक्टर के बारे में बताया है, मैडाई डिकॉन। ये बच्ची गरीब फैमिली से आती है। जिस स्टोरी में जिसके फादर हैं वो स्ट्राइक पे हैं, जो भी काम कर रहे होंगे तो वो स्ट्राइक पे हैं। और हाँ, यहाँ पे जो बच्चे हैं रोड साइड पे भी अपने फादर के साथ काम करते हैं जो गरीब फैमिली के हैं। और इसकी माँ वॉशर वुमेन है। और ये जो बच्ची है वो स्कूल बीच बीच में बंक कर देती है, नहीं जाती है। जैसे पेरेंट्स टीचर्स कैसे कम्युनिकेट करते थे स्कूल में, जब हम लोग स्कूल में थे तो डायरी में लिख के भेज देते थे या कॉल करते थे। इनके स्कूल में नोट्स लिखते हैं तो टीचर इनकी जब मेडाई की टीचर इसके घर पे नोट भेजती थी कि पूछने के लिए कि क्यों नहीं आती, तो ये लोग कैसे किसी न्यूज़पेपर के पीछे लिख के या किसी बिल के पीछे लिख के रिप्लाई करते थे। मतलब इससे ये पता चलता है कि इनके पास पेपर भी अफोर्ड करने के पैसे नहीं हैं। एक बार नैरेटर के पैसे खो जाते हैं तो बिना किसी एविडेंस के, बिना किसी जांच पड़ताल के बच्चे जो हैं वो लोग यही कह देते हैं कि इसने ही पैसे चुराए होंगे, मेडाई ने ही पैसे चुराए होंगे। पर नैरेटर को वो पैसे उनके पास ही मिलते हैं। पर नैरेटर खुद इस बात से बहुत ज़्यादा गिल्टी होती हैं कि उनको बहुत ज़्यादा गिल्ट फील होता है। पर जो बच्चे होते हैं वो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो तो बोलते हैं कि उसी ने पैसे वापस रख दिए होंगे। एक दिन मेडाई क्लास में बैठी होती है और उसकी जो ड्रेस है वो अलग होती है। मतलब कोई बोलता है कि वो शीट से बनी है, कोई बोलता है कि फ्लोर बैग से बनी है। फ्लोर बैग का मीन्स हम लोग ले सकते हैं जैसे जूट से बनी हो। बच्चे तो बच्चे भी क्यूरियस हैं, टीचर भी क्यूरियस है, टीचर भी जाके उसकी ड्रेस एग्जामिन करने लगती है कि कैसी बनी है। फिर एक और इंसिडेंट बताया है। अब वो जो मेडाई है उसके पास तो घर पे शायद उसके पैसे हैं नहीं, तो वो लंच वगैरह भी नहीं लेके आती है। लंच के टाइम पे वो लोगों से दूर जाके बैठी रहती है। एक दिन उसकी टीचर होती है मिसेस टेलर, वो उससे पूछती हैं क्या तुम्हें भूख लगी है? वो बोलती है हाँ। तुम्हारे पास लंच नहीं है? तो बोलती है नहीं। वो बोलती है क्या तुम कभी लंच नहीं लाती? वो बच्ची बोलती है नहीं।
तो टीचर उसको अपने साथ लेके जाती है लंच करवाने के लिए। इस स्कूल में बताया है कि क्राइम की जो पनिशमेंट है वो मिलती है, डिटेंशन भी हो सकता है, स्कूल से निकाला भी जाता है। और बच्चों को ये भी पता है कि जो शरारती बच्चे हैं उनको रिफॉर्मेटरी भेजा जाता है, मतलब बाल सुधार गृह, और उसके बाद वो प्रिजन जाते हैं। बच्चों को ये सब कुछ सारी नॉलेज है दुनिया भर की। और उनको ये भी पता है कि बाल सुधार गृह की जो लाइफ है वो बहुत ख़राब है, खाना ख़राब है, मारना पीटना तो वहाँ पे यूजुअल थिंग है। इस स्टोरी में स्टूडेंट्स को डिफरेंट डिफरेंट नामों से बुलाया गया है। साफ़ सुथरे अच्छे कपड़ों में बच्चे हैं, नीट वर्क करते हैं क्लास में, और वहाँ पे जो रूल ब्रेक करता है उनको हेडमास्टर की छड़ी से मार भी पड़ती है। जस्टिस डिले नहीं होता पर मिसट्रायल होता है, जो अभी मैंने बताया था ना कि बिना किसी एविडेंस के कुछ भी इल्ज़ाम लगा देना या पनिश करना। और उनको स्कूल के बाहर की दुनिया की पूरी जानकारी है। और जो बच्चे हैं वो क्राइम, जेल, लैशिंग, कैनिंग्स के बारे में भी जानते हैं और प्रिजन्स के नाम भी जानते हैं और उनकी कंडीशन भी जानते हैं। लैशिंग मतलब दंड, कैनिंग मतलब केन से मारना, छड़ी से मारना। पर ये स्कूल ऐसा वर्ल्ड है जहाँ कमज़ोरों पे अत्याचार होता ही है। अभी जैसे वो बच्चा है दस साल का, स्नोई थ्रोन, उसको हेडमास्टर को हिट करने की क्या ज़रूरत, भले बच्चा शरारती है पर वो तो हेडमास्टर है, वो बच्चा है दस साल का। और मैडी पे जैसे बाकी स्टूडेंट्स का इल्ज़ाम लगाना, और अगर वो रो भी रही है तो उसको कोई पिटी नहीं करता, कोई उसको समझाता नहीं, वो सब चीज़ें। ओके, तो ये थोड़ी अलग टाइप की शॉर्ट स्टोरी थी, इसको मैंने ट्राई किया है। जैसा भी लगा है कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा है तो लाइक करो। Thanks for watching, see you next time, bye bye.